Hello Friends, मेरा नाम है लो केश्टिवारी and Work India Channel में आपका एक बार फिरसे स्वागत है जहां हम बात करते हैं कि आपको कैसे fastest job मिले वो भी बिना किसी को पैसे दिये So, आज हम बात करने वाले हैं ऐसे चार कारण जिसकी वज़े से लोगों को job मिलने में बहुत असुविधा होती है या problem होती है हो सकता है इन में से किसी एक problem से आप भी जूज रहे हो So, ये वीडियो आपकी help definitely करेगा इन चारो reason को discuss करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जब मैंने 2011 में अपनी engineering complete की और मैं job ढूणने के लिए बाहर निकला तब मुझे भी job ढूणने का वो pain जो होता है न यार कैसे job मिलेगी, कैसे करेंगे, कौन सी job होनी चाहिए इतनी सारे questions और इतनी सारे doubts थे माइड में बट फिर हिम्मत करके हम बाहर निकले यार कि ठीक है चलो job ढूणते हैं एक महिना निकल गया, दो महिना निकल गया, मैं ढूण रहा था यार कोई तो job लग जाए, कहीं से नौकरी पे कोई email आ जाए, LinkedIn पे उसमें LinkedIn इतना famous नहीं था तो मेंली तो नौकरी ही था, times jobs, यह सब चीजे थी कोई तो mail आ जाए, हर जगा जाके, you know, account बनाना, resume बनाना फिर थोड़े बहुत apply भी करना, बट wait करते रहना कभी कोई तो मुझे approach करेगा That was my first mistake कि मैं सिर्फ और सिर्फ wait करता रह So this is the first reason why people don't get job कि वो सिर्फ इंतजार करते हैं कि सामने से mail आएगा या सामने से कोई उन्हें approach करेगा उन्होंने तो बस apply कर दिया है, उन्होंने तो बस resume भेज दिया है, उनका काम हो गया So if you want to get fastest job, then you have to be proactive सिर्फ सामने वाले का wait ही मत करते रहो आपने एक जगा interview दिया, वहाँ से reply जो आएगा सो आएगा, बड़ आप तब तक दूसरी के लिए आगे बढ़ जाओ ये मेरी पहली mistake थी, जो मैंने 2011 में की लेकिन उसके बाद कुछ change आया मेरे अंदर मैं proactive हो गया, at least मैं खुद सामने से जाके कंपनियों को approach करने लगा, उनके website से जाके email ID निकालने लगा, उन्हें अपना resume भेजने लगा, उन्हें अपने सारे काम भेजने लगा मैं और आप belief नहीं करोगे, within two months, I got a job with the salary of 17,000 rupees और मुझे कौन से technology में job लगे थी, उस समय VC++ में, और job करते करते जब 6 महिने निकल गए, तब मुझे समझ में आया कि या, मुझे ये VC++ technology से जादा ना, मुझे किसी दूसरी technology में interest है, which is Java, आप में से हो सकता है, कुछ लोग ना समझे, but that's perfectly fine, आप ये समझो कि जो मैं job कर र ये है, कि वो सिर्फ internship थी, pure job नहीं थी, और internship का package क्या था, आपको पता है, you'll be amazed, वो package था सिर्फ 4,000 रुपे का, सिर्फ और सिर्फ 4,000 रुपे का, लेकिन उसके बावजूद, मैंने अपनी पुरानी वो job छोड़ दी, और मैंने इस 4,000 के internship वाली job को join कर लिया, क्योंकि इस में मेरा interest था, ये चीज में करना चाहता था, so यहां से हमें मिलता है दूसरा reason कि क्यों लोगों को job नहीं मिलते हैं, क्योंकि वो perfect job ढूंडते हैं, उन्हें सब कुछ perfect चाहिए, perfect company, perfect job, perfect salary, ऐसे नहीं होता है, life ऐसे नहीं आगे बढ़ती, हमें सबसे पहले start करना होता है, ए improvement करते हुए आगे बढ़ते हैं, जैसे कि मैंने पहली job हासिल कर ली, उसके बाद मैं आगे बढ़ने लगा और मैं ढूनने लगा कि किस में मैं बहतर हूँ, क्या मैं सबसे अच्छे से कर सकता हूँ, और वहां से फिर मैंने switch करके दूसरी job हासिल कर ली, भले उसमें कम salary थी, but मैंने वो चीज ले ली, अगर मैं सिर्फ perfect job का wait करता, तो आप सोचो ये job मिलने में मुझे 6 महिने और लग जाते, या फिर perfect salary मैं ढूनता तो मैं अपनी 17,000 की job छोड़के, क्यों ये 4,000 के internship करता, you'll be amazed to know, कि 2013 तक आते आते हैं, अगले 2 सालों में, मेरी salary लगभा 40,000 की range मे आ गई थी, which is good growth, 4,000 से 40,000 तक पहुंच गया है, अच्छी बात है, so अगर आप proactively action नहीं ले रहे हो, अगर आप perfect सब कुछ ढून रहे हो, तो आपको job मिलना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, आपको पता है मैं इतना तेज grow क्यों कर रहा था, 4,000 से 40,000 में क्यो पहुंच गया, मैं सिर्फ salary के पीछे भाग रहा था, इसलिए नहीं, क्योंकि मैं continuously value के पीछे भाग रहा था, कि मैं कैसे और value दे सकता हूं, मैं कैसे और value दे सकता हूं, और उस value के बदले पैसे मिलते हैं, time के बदले सिर्फ office में time spent करने का पैसा नहीं मिलता, आप कितना value दे रहा उसके बदले पैसा मिलता है, and this is the third reason why people don't get job, क्योंकि वो value नहीं दिखा पाते सामने वाले को कि मैं किस तरह की value लेकर के आ रहा हूं आपकी company के लिए, वो सिर्फ ये बात करते हैं कि job चाहिए, मुझे बहुत जरूरत है, sir job दे दो, ऐसे नहीं job मिलती, आपको value दि संभावना आपकी घड़ जाती है, आपको हमेशा focus करना है अपनी value पे, आप जबी भी interview दो, बात करो, तो आप हमेशा project करो कि आप किस तरह की value लेकर के आ रहे हो company में, सिर्फ आप सामने वाले को जाके message भेजोगे, कि मुझे job की जरुरत है, मुझे job चाहिए, I need job, तो इस से आपको job नहीं मिलेगे, आपको क्या करना है, सिर्फ resume नहीं भेजना है, आपको अपनी value भेजनी है, अपना काम भेजना है, कि ये देखो, मैंने ये काम किया है, मैंने ये काम किया है, मैंने ये काम किया है, और इस तरह के काम में मेरा interest है, मैं आपकी company को इस काम में value दे स चाहिए एंद चौथा रीजन जिसकी वज़े से लोगों को जॉब नहीं मिलती वो ये कि वो जॉब के बारे में कंपनी के बारे में रिसर्च ही नहीं करना चाहते हैं और ना ही रिसर्च करते हैं वो interview में भी जाते हैं तो बहुत कम preparation के साथ है कोई पुराना सा resume होगा उसको ले करके जाएंगे उसको properly update नहीं करेंगे खुद resume की proof reading नहीं करते so resume की proof reading तो छोड़िये वो interview में किस तरह के बात करते हैं कि sir मुझे job चाहिए sir मुझे बहुत जरूरत है sir मुझे पैसे की जरूरत है sir मुझे ये चाहिए sir मुझे बस इसी के बारे में बात करते है वो interview में ये नहीं बताते है कि sir मैं ये कर सकता हूँ sir मैं इस तरह का काम कर सकता हूँ no value के बारे में उनकी जरा भी बात नहीं होती उनकी बात सिर्फ इतनी होती सर मुझे जॉब चाहिए, सर मुझे जॉब चाहिए, सर मुझे जॉब चाहिए सो अगर आपने job के बारे में research ही नहीं किया है आपने requirement के बारे में research ही नहीं किया अगर आपने company के बारे में research ही नहीं किया तो आप कैसे अपनी value present करोगे आपको requirement के बारे में research करनी चाहिए कि किस तरह की requirement है, sales की requirement है, telecalling की requirement है, business development की requirement है, driver, delivery, graphic designing, जो भी है, आपको एक बार ध्यान से पढ़ना चाहिए कि किस तरह की requirement है, और अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है job description पढ़के, तो at least आपको सही question पुछना चाहिए सामने वाले से क कि इस job में किस तरह की skill required है, किस तरह का effort required है, और उसके base पे आप सामने वाले को present कर सकते हो, कि आप उस requirement की कितनी value present कर रहे हो, so these are the four main reasons why people don't get job, number one, वो लोग proactive नहीं काम करते हैं, number two, वो perfect सब कुछ धूनने का प्रयास करते हैं, perfect जैसा कुछ होता नहीं है, number three, वो value के बारे में बात नहीं करते हैं, सिर्फ अपना neediness दिखाते हैं, कि बस मैं बहुत needy हूँ, बहुत needy हूँ, बस, and number four, they don't research about requirement and about company, और इन ही चार reason को follow करने वाले लोग अकसर struggle करते हैं, job पाने में, मुझे उम्मीद है कि इस तरह के video आपको help करते हैं, grow करने में, मिलते हैं next video में, तब तक आप अपने growth का सफर जारी रखिए, अरे रुको रुको भाई, आपके लिए एक good news भी है, अगर आपको job ढूणने में कोई issue आ रहा है, problem आ रही है, और आप मुझसे direct पूछना चाहते हो, तो मैं Instagram पे हर Saturday, 6 PM को live आता हूँ, आप Instagram के हमारे channel को जाके subscribe कर सकते हैं, और आप हर Saturday आके मुझसे questions directly पूछ सकते हैं,